Welcome back to the Canadian fever YouTube video. आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं 29 नवंबर 2022 IELTS exam की Final Prediction. वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं कि मेक श्योर कीजिएगा इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखिएगा और यकीन मानिए इस वीडियो को देखने के बाद आपको और कोई भी प्रेडिक्शन की देखने की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। तो सबसे पहले कुछ बातें में से एक पहली बात ये है कि फर्स्ट ऑफ ऑल चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ आप सभी को, क्योंकि जैसा कि हमने पिछले मंथ्स में देखा, अक्टूबर की बात करूँ या स्पेशली अगस्त की बात करूँ, उन दिनों में एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा लीक्ड हुए थे, चाहे वो राइटिंग हो चाहे वो हो रीडिंग। Then in case इस दिन twenty nine, अ, 26 नवंबर को ऐसा कुछ होता है, देन डेफिनेटली सबसे पहले अपडेट आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलने वाली है। सेकंड बात ये है कि अगर कोई भी चेंजेस प्रेडिक्शन में होते हैं देन आपको भी उसका भी रिसेंट अपडेट मिल जाएगा। थर्ड बेनिफिट की बात करूं, जैसे ही आप अपने एग्जामिनर हॉल से एग्जाम देकर निकलेंगे, विद इन 1 आवर के अंदर आपको हमारे चैनल के ऊपर real exam question paper plus उसके आंसर्स की देखने को मिल जाएंगे। आंसर कीज कौन से होंगे जो मैंने बाकी स्टूडेंट से कलेक्ट करेंगे, जो हमारे स्टूडेंट हमारे साथ पढ़ रहे हैं और बाकी स्टूडेंट जो जैसे आप ऑनलाइन देख रहे हैं वैसे ही सभी डाटा कलेक्ट करके आपको आंसर्स की प्रोवाइड की जाएगी, जिससे आप अपने आंसर्स मैच कर सकते हैं और देख सकते हैं कितने आंसर आपके सही हैं और कितने में आपके आंसर कन्फ्यूजन है। उसके साथ साथ आप कमेंट भी कर सकते हैं उस वीडियो के नीचे और बाकी स्टूडेंट्स के साथ डिस्कस कर सकते हैं, जिससे आपको और क्लैरिटी मिल जाएगी आपके आंसर के ऊपर। तो ये ओवरऑल बेनिफिट थी। अगर एक फाइनल बेनिफिट की बात करूं तो जब आप कनाडा में अपने जीटी की प्रिपरेशन कर रहे होंगे, जीटी आइल्स की, देन तब भी आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर अपडेट देखने को मिलेगी। अपडेट किसके रिगार्डिंग, जो कि आपको हेल्प करेगी आपके आइल्स इंप्रूव करने के लिए। हम एक्सपेंड कर रहे हैं, देन तब तक हम एक्सपेंड हो चुके होंगे। तो चलिए अब बात करते हैं ओवरऑल प्रेडिक्शन के बारे में। तो इस दिन रीडिंग मॉडरेट लेवल की आने वाली है। मॉडरेट मीन्स कहने का मतलब थोड़ी टफ लेवल की रहने वाली है। तो ये जो मेरी क्राइटेरिया जो मेरा होता है प्रेडिक्शन का, ये मेरा टोटली बेस्ड होता है जो मेरी ऑब्जर्वेशन होती है पिछले एग्जाम की। अगर मैं 29 नवंबर के एग्जाम की बात करूँ, वो काफ़ी अच्छा गया एग्जाम, काफ़ी बच्चों के काफ़ी अच्छे बैंड आएंगे, मेरे को उम्मीद है ऐसी, स्पेशली जो मेरे से स्टूडेंट पढ़े हुए हैं। तो ये मॉडरेट लेवल के रहने वाले, बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप इसमें 6 अचीव नहीं कर सकते, सिक्स, सिक्स एंड हाफ नहीं अचीव कर सकते। इवन बच्चे 7 भी इजीली अचीव कर लेंगे इस एग्जाम के अंदर। अब बात करते हैं पैसेज वाइज, पैसेज की कौन कौन से कैसा कैसा देखने को मिल सकता है। अगर पैसेज 1 की बात करूं, which paragraph contain and true false देखने के चांसेस हैं फर्स्ट पैराग्राफ के अंदर। अगर पैसेज 2 की बात करूं, इसके अंदर yes no and list of heading आने के चांसेस, जो कि काफ़ी बच्चों को मुश्किल लगती है। थर्ड पैसेज की बात करूं, structure matching and fill ups and MCQ आने वाले हैं, तो मेक श्योर कीजिएगा आप इस टाइप के जो क्वेश्चन सीरीज होती है उनकी प्रैक्टिस कर लीजिए, या आप हमारा मटेरियल भी ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक प्रोवाइड की गई हुई है। अगर लिसनिंग की बात करूँ तो ये लिसनिंग जो है ईजी टू मॉडरेट के बीच में रहने वाली है।
इसके अंदर हमें एमसीक्यू जो लॉन्ग एमसीक्यू होते हैं और फिलअप्स देखने को मिलने वाले हैं जो कि थ्री वर्ड्स होते हैं, जिसमें काफ़ी बच्चों को डिफिकल्टीज फेस करते हैं। स्पेशली जो फिलअप्स की बात करूँ वो हमें सेकंड सेक्शन और लास्ट सेक्शन के अंदर ज़रूर देखने को मिलने वाली है, चाहे वो इवनिंग स्लॉट हो चाहे वो मॉर्निंग स्लॉट हो। तो मेक श्योर कीजिएगा इस टाइप की भी लिसनिंग प्रैक्टिस कर लीजिएगा। वैसे मैंने ऊपर आई आइकन में और डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक मैं मैंशन कर दूंगा जहाँ से आप लिसनिंग प्रैक्टिस कर सकते हैं। और लिसनिंग जो प्रैक्टिस करेंगे, जो मेरी वीडियोज़ अपलोडेड है, मेक श्योर कीजिएगा उसकी स्पीड 1.25x पर करके आप प्रैक्टिस करें। सिक्स डेज है, बहुत दिन बचे हुए हैं, आप इजीली प्रैक्टिस लिसनिंग कर सकते हैं। और इतनी मैं श्योरिटी दे देता हूं, अगर आपने जो लिसनिंग मैंने आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, अगर आप वो प्रैक्टिस कर लेते हैं आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला है लिसनिंग के अंदर। स्पेशली आप इजीली क्रॉस करेंगे उसके अंदर सेवन प्लस बैंड। ठीक है जी, अब राइटिंग की बात कर लेते हैं। राइटिंग के अंदर टास्क वन की बात करूँ तो प्रोसेस एंड कॉम्बिनेशन जरूर प्रिपेयर करके जाइएगा। अगर आपके पास जितने भी दिन पड़े हैं, तो अगर आप डेली बेसिस पर एक task one and task two करते होते थे तो उसको डुअल दो करना शुरू कर दीजिए। एक दिन टास्क वन मतलब दो दो टास्क वन एंड दो दो टास्क टू प्रिपेयर कीजिए। तो process and combination make sure कीजिएगा इस टाइप के आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा सीरीज़ के अंदर। ठीक है जी, अब बात करते हैं टास्क टू के अंदर। टास्क टू के अंदर agree and disagree, discuss both you and advantage and disadvantage, ये तीन टास्क हैं, इसे मस्ट प्रिपेयर करके जाइए एग्जाम से पहले। एग्जाम में हमें ज़रूर देखने को मिलने वाली है इस टाइप के क्वेश्चन, मतलब इन्हीं में से एक क्वेश्चन आपको देखने को मिले, चाहे आप मॉर्निंग स्लॉट हो चाहे आप इवनिंग स्लॉट के अंदर हैं। तो मेक श्योर कीजिएगा आप इसे प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अब बात करते हैं, कुछ स्टूडेंट कहेंगे सर आपने टास्क राइटिंग के टास्क तो सभी प्रोवाइड कर दिए, मैंने बहुत सारे टास्क नहीं दिए हैं। फॉर एग्जाम्पल बताऊँ तो लाइन मैंने आपको नहीं दिया हुआ है, ठीक है जी, मैंने ग्राफ नहीं दिया हुआ, आपको मैप चार्ट नहीं दिया, तो मैंने काफ़ी सारे मिस भी किए हैं। ठीक है जी, तो ये ओवरऑल प्रेडिक्शन थी। अब बात करते हैं क्या इस दिन जीटी का एग्जाम नहीं है? जी बिल्कुल जीटी का एग्जाम है, मैंने जीटी का एग्जाम ऑब्जर्व नहीं किया। पहले मैं देने वाला था प्रेडिक्शन, बट मैंने कहा जब मैंने ऑब्जर्व ही नहीं किया तो एक ऐसा प्रेडिक्शन जो इतना मेरे मेरी तरफ से पावरफुल नहीं है तो मैं आप लोगों को प्रोवाइड क्यों करूँ, तो इसलिए मैंने लिख कर काट दिया। वैसे जीटी का इस दिन एग्जाम हमें देखने को मिलने वाला है। तो ये ओवरऑल प्रेडिक्शन थी। तो मेक श्योर कीजिएगा आप इस टाइप के क्वेश्चन सीरीज की प्रैक्टिस कर लीजिएगा। अगर आपको राइटिंग की प्रैक्टिस करनी है और Cue Cards आपका अभी तक स्पीकिंग नहीं हुआ है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको Cue Cards की लिंक दी गई हुई है, जो वो मेरी प्रेडिक्शन रहती है। ठीक है जी, और ये बुक है, बुक तो मैं कहूँगा कि परचेज मत कीजिएगा, इसकी E-book की मैंने लिंक मेंशन कर दूंगा, आप E-book परचेज कर सकते हैं, क्योंकि इस बुक को डिलीवर होने में नाइन टू थर्टीन डेज लगते हैं, जो कि हर मंथ में एक न्यू बुक हम लॉन्च करते हैं रीडिंग से रिलेटेड, जो कि हेल्प करती है आपको एग्जाम के अंदर। तो मेक श्योर कीजिएगा जो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दी गई है वहाँ से जाके आप देख लीजिएगा, अगर आपको लेनी है तो ले सकते हैं। अब बात करते हैं क्या इसका क्या प्रूफ है कि हमें ये बेनिफिशियल होंगी ये प्रेडिक्शन जो आपने दी है। तो इसका आंसर मैं नहीं दूंगा आपको, मैं सिंपली कहूंगा हमारे Instagram पर रीच आउट कीजिए, वहां पर हमारे जाके हाईलाइट्स सेक्शन देखिए, आपको उसके अंदर आपके जवाब मिल जाएगा। और मेरी तरफ से आप सभी बच्चों को बेस्ट ऑफ लक है। मैं उम्मीद करूंगा आप सभी बच्चों का एग्जाम बहुत अच्छा जाए और जल्द से जल्द आप अपने डिजायर बैंड अचीव करें और अपनी ड्रीम कंट्री मूव कर जाएं। तब तक के लिए bye bye and God bless you students.